Yes students, a very good morning to all of you. तो बेटा हिंदी की क्लास में आप सभी जानते हैं कि जो कविता नंबर ग्यारह है टेसू राजा बीच बाज़ार, वो हमारी ख़त्म हो चुकी है। उसका सारा बुक वर्क, क्वेश्चन आंसर, कठिन शब्द, रीडिंग और पोएम रिसाइटेशन भी कल हो चुकी है। आप सबने वीडियोस बना के सेंड की थी, तो वो चैप्टर हमारा ख़त्म हो चुका है। आज उसी की, उसी के स्थान पे कह सकते हैं कि उसी टॉपिक में से हमने कुछ रिक्त स्थान भरने हैं। रिक्त स्थान को हम फिल इन द ब्लैंक्स बोलते हैं। तो इनमें क्या दिया गया आपको, चार वर्ड दिए गए हैं। देखो, हूँ, है, हैं और हो। ठीक है, ये चार वर्ड्स हैं, हूँ, है, हैं, हो। इन सबको आपने, इन जो ये वाक्य दिए गए हैं आपको, इनके आखिर में यानी कि इनके लास्ट में आपने फिल करना है। कैसे करना है वो मैं आपको बताती हूँ। जब भी आप कोई वाक्य पढ़ोगे, कोई भी सेंटेंस पढ़ोगे, तो आपको पता चल जाएगा खुद से कि इसके एंड में हूँ आएगा कि है आएगा कि हैं आएगा या फिर हो आएगा। जैसे कि आप बोलो कि मैं एक अच्छा बच्चा डैश, तो सभी बच्चे अपने मन में सोचें कि मैं एक अच्छा बच्चा डैश, क्या क्या आएगा इसमें कि मैं एक अच्छा बच्चा हो, हो आएगा, हो भी नहीं आएगा। हैं, मैं एक अच्छा बच्चा है, वो भी नहीं आ सकता। मैं एक अच्छा बच्चा है, ये भी नहीं आ सकता। तो क्या आएगा कि मैं एक अच्छा बच्चा हूँ। ठीक है, तो ये चार वर्ड्स आपको दिए गए हैं। आपने इन चारों में से किसी एक वर्ड को चूज़ करके इनके एंड में फिल करना है। जैसे कि एक सेंटेंस मैंने करके दिखाया आपको, बाज़ार में बहुत फल डैश, तो बाज़ार में बहुत फल हूँ भी नहीं आ सकता, हो भी नहीं आ सकता, है भी नहीं आ सकता, क्योंकि फल क्या हैं, ज़्यादा हैं, बहुत फल हैं। अब एक फल तो होता नहीं है मार्केट में। आपने देखा होगा कि किसी रेड़ी पे जहाँ पे फल बिक रहे हैं या किसी शॉप में बिक रहे हैं, तो ऐसा तो नहीं होता कि उसने एक केला रखा हुआ बेचने के लिए, बहुत सारे फल होते हैं उसके पास। अगर सेब होंगे तो बहुत सारे सेब होंगे, केले होंगे तो बहुत सारे केले होंगे। तो जो ज़्यादा चीज़ें हैं उनके लिए हम लगाते हैं हैं। ठीक है, दुकान में बहुत सारी मिठाइयाँ हैं, बाज़ार में बहुत सारे फल हैं, स्कूल में बहुत सारे विद्यार्थी हैं। ठीक है, जैसे कि अगला सेंटेंस आप देख सकते हैं, ये केले ताज़े डैश, तो ये केले, केला नहीं है वो, क्या है, केले हैं, बहुत सारे हैं, तो क्या आएगा इसमें, हैं। इसमें भी क्या आएगा, हैं, ये केले ताज़े हैं। उसके बाद है तुम अच्छे आदमी डैश, क्या आएगा इसमें, तुम अच्छे आदमी हूँ नहीं आ सकता, तुम अच्छे आदमी है ये भी नहीं आ सकता, तुम अच्छे आदमी हैं, एक ही आदमी की बात हो रही है तो ये भी नहीं आ सकता। तो क्या आएगा, तुम अच्छे आदमी हो, तुम अच्छे आदमी हो। तो इसी तरह से आपने इन सारी फिलअप्स में इनमें से चूज़ करके, ये चारों में से वन टू थ्री फोर, इन चारों में से चूज़ करके आपने कोई एक वर्ड यहाँ पे फिल करना है जो भी यहाँ पे आएगा।
तो ये आपके पास टेन सेंटेंसेस हैं, एक से लेके दस तक। आपने इसको खुद अच्छे से फिल करना है और अपनी कॉपी में भी सुंदर सुंदर लिखना है। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है कि आप वाक्यों को कैसे लिखते हैं। कई बार क्या होता है कि हम सोचते कुछ और हैं और लिखते कुछ और हैं। सेंटेंस लिखते लिखते हम कर देते हैं कि मैं स्कूल गई, मैं स्कूल गया, तो हमें ऐसे वाक्यों में थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कि हमें उसको कैसे बनाना है, ठीक है। जैसे कि ये देखो, आठ नंबर सेंटेंस है, हम विद्यालय में डैश, तो क्या आएगा? हम विद्यालय में गया, गई, हम विद्यालय में थी, ऐसे कुछ सेंटेंसेस होते हैं जो बच्चों को कंफ्यूज करते हैं, तो ये उनके लिए है, ठीक है। ऐसे मैं आपको और भी सेंटेंस दूंगी, फिलहाल आज आप ये दस सेंटेंस करेंगे। और जब आप ये सेंटेंसेस करेंगे बेटा तो आपने किसी की भी हेल्प नहीं लेनी है, आपने खुद से क्या करना है, पहले सेंटेंस को पढ़ना है, तुम घर में डैश, फिर आपने क्या करना है, इन चारों में से लगा के देखना है कि इन चारों में से हूँ, है, हैं, हो, इन चारों में से कौन सी चीज़ जो है यहाँ पे पूरी सूटेबल है, कौन सी फिट बैठ रही है। क्योंकि जब आप पढ़ेंगे तो आपको उसका मीनिंग जो है ना, अर्थ जो है वो अपने आप से समझ में आ जाएगा। तो जब आप इन चारों वर्ड्स को एक एक बार यहाँ पे लगा के देखोगे वन बाय वन, ठीक है, जहाँ पे भी फिट करके देखोगे तो आपको उसका मीनिंग अपने आप समझ आ जाएगा कि यहाँ पे ये सूटेबल है या फिर नहीं है। ओके, तो खुद से पढ़ना है पहले सेंटेंस को, ऐसे नहीं है कि मम्मी ने आपको सारे पेंसिल से भर के दे दिए और फटाफट से मुझे फ़ोटो खींच के भेज दी, तो ऐसा नहीं करना है बेटा। पहले आपने इन चारों को वन बाय वन यहाँ पे लगा के देखना है कि तुम अच्छे आदमी हूँ, है, हैं या हो, क्या आएगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपने अपना काम जो है वो करना है। ये दस सेंटेंस हैं तो दस सेंटेंसेस को आपने पहले पढ़ना है, फिर उनमें ऑप्शन चेक करनी है कि कौन सी ऑप्शन आएगी। Okay class, so this is your today's class work. इसको आपने नीट एंड क्लीन अपनी नोटबुक में करना है और इसको समझ के करना है। Okay class, thank you.